दोस्तों अभी देखिए मैं अपने Google play games beta में अभी free fire max को ओपन कर रहा हूँ, तो यहाँ पर get ready free fire max करके आ रहा है और यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है। इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है दोस्तों। ये पाँच मिनट के आसपास मैं वेट कर चुका हूँ। अभी मैं इसको क्लोज भी कर देता हूँ यहाँ पर से और उसके बाद फिर से ओपन करके आपको दिखा देता हूँ और वेट भी करके आपके सामने ही दिखा देता हूँ, लेकिन ये ओपन नहीं होगा, ठीक है। तो देख लीजिए इतना समय वेट करने के बाद भी ये ओपन नहीं हुआ, नहीं तो फिर मेरे में तुरंत की तुरंत ओपन हो जाता था, मुश्किल से दस सेकंड का प्रोसेसिंग होता था, लेकिन अभी ये ओपन नहीं हो रहा है। तो ऐसे कंडीशन में अगर आपके pc में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा होगा तो इसको कैसे सॉल्व करना है, free fire max को कैसे ओपन करना है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। बहुत ही छोटा सा वीडियो रहेगा दोस्तों, बस वीडियो को आपको लास्ट तक देख लेना है और अगर वीडियो अच्छा लगेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ऐसा अगर आपके में प्रॉब्लम आ रहा है ना, तो सबसे पहली बात तो ये है कि इसको आपको क्लोज करना पड़ेगा यहाँ पर से, क्योंकि ये ओपन नहीं होने वाला है यहाँ पर से तो। और उसके बाद अपने Google play games beta को भी यहाँ पर से क्लोज करना है। उसके बाद फिर से इसको ओपन करना है अपने Google play games beta को। इतने में अगर आपका problem solve हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो दूसरा और तरीका मैं आपको बताता हूँ। तो इसको ओपन करने के बाद फिर से प्ले के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब हो सकता है इतना में मेरा गेम ओपन हो जाएगा, इस बार कोई भी प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, लेकिन अभी भी ओपन नहीं होगा तो एक और तरीका है जो आपके में हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। मुझे लग रहा है अभी भी काम नहीं किया क्योंकि ये इतना समय में ओपन हो जाना चाहिए था, अभी भी ओपन नहीं हुआ है। तो ऐसे में हम लोग को यहाँ पर से फिर से इसको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद यहाँ पर जो टास्क बार होता है ना नीचे में, उसमें आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद टास्क मैनेजर का ऑप्शन आएगा, उसमें आपको जाना है। इसमें आएंगे तो यहाँ पर बहुत सारा जितना भी टास्क आपके कंप्यूटर में चल रहा होगा वो सभी दिखाई देगा। तो इसमें Google Play Games करके कुछ भी रहेगा उसको आपको क्लोज करना रहेगा, उसको आपको ढूंढना है सबसे पहले, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक चल रहा है Google Play Games करके, इसको आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करेंगे उसके बाद एंड टास्क का एक ऑप्शन आएगा, इसको आपको क्लिक करना है। जितना भी Google Play Games से रिलेटेड इसमें टास्क चलते रहेगा उन सबको हम लोग को क्लोज करना है। वो बैकग्राउंड में चल रहा है, इसी कारण से वो प्रॉब्लम आ रहा है। इसमें आप सर्च भी कर सकते हैं, जैसे जी लिखेंगे तो जी से रिलेटेड जितना भी टास्क है वो सभी आपके सामने आ जाएगा। तो और तो मुझे इसमें नहीं मिला, उसको मैं एंड टास्क किया और उसके बाद अब फिर से मैं ओपन करके देखता हूँ, हो सकता है मेरा problem solve हो गया होगा। ऐसे ही एक एक सोल्यूशन को अप्लाई करके आप ओपन करके देखेंगे तो आपके लिए ज़्यादा ईजी रहेगा, बाकी सब ट्राई करने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा। अभी मैं ओपन किया हूँ तो इस बार ओपन होने में टाइम लगा है, मतलब हमारा टास्क पूरा पूरा क्लियर हो गया था। अभी मैं फिर से प्ले के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, अब देखते हैं हमारा free fire max इस बार ओपन होता है कि नहीं होता। तो देख लीजिए दोस्तों इस बार हमारा free fire max open हो गया, लेकिन अभी भी मुझे बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ा। तो मैं दस सेकंड बोल रहा था तो अभी कम से कम मुझे तीस सेकंड तक वेट करना पड़ा, उसके बाद free fire max open हो गया। लेकिन आप वेट करेंगे एंड टास्क करने के बाद तो ये हंड्रेड परसेंट ओपन हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इतना सब करने के बाद भी आपके वहाँ ओपन नहीं हो रहा है तो एक तरीका आप ये कर सकते हैं, फिर से आपको यहाँ पर टास्क मैनेजर में क्लिक करना है, इन दोनों विंडो को क्लोज किए बिना ही, ठीक है। टास्क बार में राइट क्लिक करना है, फिर टास्क मैनेजर में जाना है। अब इस बार ये दोनों के दोनों प्रोसेसिंग में है, मतलब टास्क अभी रनिंग में है बैकग्राउंड में, तो ऊपर में ही दिखाई देगा। तो यहीं पर से डायरेक्ट आपको इसको एंड टास्क करते जाना है। तो सबसे पहले प्ले गेम्स गेम प्लेटफॉर्म लिखा आ रहा है, इसको आपको राइट क्लिक करना है, एंड टास्क करना है। अब वो जो टास्क ओपन था वो पूरा पूरा क्लोज हो गया। फिर से हम लोग को टास्क मैनेजर में जाना है। उसके बाद Google play games का और भी है, इसको भी एंड टास्क करना है, इसको भी करना है, जितना भी दिखाई देगा उन सबको एंड टास्क करना है। इसको यहाँ पर से कुछ भी करेंगे उससे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे ही ओपन करते हैं यहाँ पर टास्क मैनेजर में फिर से आ जाता है और यहाँ पर रहता है ना तो फिर से ओपन करते हैं वो पूरा नया तरीका से ओपन नहीं हो पाता है। इस कारण से हमारे pc में प्रॉब्लम आ जाता है। जितना भी दिखाई देगा उन सबको एंड टास्क बस आपको कर लेना है, इससे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। प्रॉब्लम आता तो मैं आपको बताता भी नहीं। और उसके बाद फिर से हम लोग को ओपन करना है। अब मेरे में तो पहले ही जो बताया था एंड टास्क करके उसी में प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था, लेकिन अभी मैं फिर से आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। अभी मैं प्ले के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब देखिएगा मेरा free fire max इस बार फिर से ओपन हो ही जाएगा। तो देख लीजिए मेरा free fire max फिर से ओपन हो गया है दोस्तों। अभी मैं फिर से थोड़ा सा वेट तो किया हूँ, तीस सेकंड के आसपास लगा है, क्योंकि फर्स्ट टाइम ओपन हो रहा है एंड टास्क करने के बाद, लेकिन इस बार भी पूरा पूरा ओपन हो गया और कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। तो दोस्तों अगर आपके में भी इस तरीके से get ready करके आता है और प्रोसेसिंग में अटक जा रहा है, free fire max open नहीं हो पा रहा होगा pc में, तो इस वीडियो में जितना सोल्यूशन बताया हूँ ना उन सबको आपको अप्लाई करना है, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। और इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा यार वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो के साथ। अभी के लिए सभी को बाय बाय।